हेलो बच्चों, welcome back to Drishya's online Gurukul. इस वीडियो में हम मैथमेटिक्स का एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो CTET पेपर 1 और पेपर 2 में बार बार रिपीट हो रहा है। इस, इसमें बेसिकली इस टॉपिक का जो क्वेश्चन है वो बेस्ड, अ, है शेडेड, शेडेड रीजन पे, कि कोई आपका रेखांकित भाग है, उस रेखांकित भाग की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी। क्वेश्चन इस तरीके से देख रहे हैं, जैसे ये एक, अ, इसमें जो है एक रीजन बना हुआ है, शेडेड एरिया है, वो शेडेड एरिया हमको बतानी है। जैसे इस क्वेश्चन में देखिए, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आ जाएं तो ये शेडेड एरिया की वैल्यू कितनी होगी वो चीज़ हमको कैलकुलेट करना होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा है, बस कॉन्सेप्ट आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, अदरवाइज ज़्यादातर स्टूडेंट गलतियां कर देते हैं। तो चलिए इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले कॉन्सेप्ट को, बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है उसको हम समझ लेते हैं, फिर आगे आते हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए हम लोग देखते हैं, सबसे पहले थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को देखते हैं। अगर इस चैनल का वीडियो आपको अच्छा लग रहा है, किसी भी तरीके से हेल्पफुल है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए। आ, तो देखते हैं हम लोग कॉन्सेप्ट को देखते हैं, इसमें क्या है। तो हम लोग छायांकित भाग, ठीक है, शेडेड पार्ट का जो है, अ, हमको क्वेश्चन करना है। तो सबसे पहले एक, अ, बेसिक सिंपल देखिए, शेडेड पार्ट यहाँ रेड कलर में है, पहला जो मैंने एक एग्जांपल सा, अ, कर रखा है। तो इसमें क्या है, एक सर्कल है जिसमें अपर हाफ जो पार्ट है वो रेड कलर में है, यही शेडेड समझ लीजिए। तो ये शेडेड पार्ट है, तो ये कितना है देखिए, समझिए अभी इस चीज को। टोटल जो, अ, ये सर्कल है, ठीक है, सर्कल को दो बराबर भागों में बांट दिया गया है, ऊपर का भाग रेड है, रेड की वैल्यू हमको बतानी है। तो अब देखिए रेड का भाग कितना है, रेड को दो भागों में बांटा गया है, टोटल दो भाग हैं, ठीक है, और रेड भाग आपका ये है ऊपर वाला, ठीक है, और टोटल कितना है, दो भाग है, ठीक। अब सेम इस तरीके समझिए, इसमें जो है इस, इसमें देखिए ये एक तरीके का चार पार्ट है, चार इक्वल पार्ट हैं, ठीक है, चार इक्वल पार्ट हैं। हमको शेडेड एरिया बतानी है, टोटल चार हैं तो नीचे तो चार आएगा, तो ये समझ गए होंगे आपको आंसर ये होगा। और ऊपर कितना आएगा, शेडेड एरिया कितनी है, तीन है, तीन भाग शेडेड है, तो तीन ऊपर आ गया, तो इसका मतलब इसका जो सही होगा आंसर ये वाला सही होगा, पहले में वन बाई टू हुआ, ठीक है। अब इसमें देखिए इस वाले में, थर्ड वाले में, थर्ड एग्जाम्पल में देखिए कितने भाग हैं, एक दो तीन चार, मतलब नीचे इसमें भी चार ही आएगा। तो आंसर तो आपको समझ में आ गया कि यही होगा। अब ऊपर की वैल्यू कितनी आएगी, शेडेड भाग दो है तो ये दो आ गया। तो इस तरीके से इसका आंसर कितना हो गया, दो बटे चार हो गया। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इस वाले को देखते हैं, इस एग्जाम्पल को देखते हैं। इसमें देखिए कितने पार्ट में टोटल है, एक दो तीन, तीन है टोटल। अब नीचे तो तीन आएगा क्योंकि टोटल तो नी, नीचे जो होता है टोटल आ, कितने पार्ट में डिवाइड है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है कि वो इक्वल पार्ट में डिवाइड होना चाहिए। अगर अनइक्वल है तो वो फिर प्रॉब्लम थोड़ा सा डिफरेंट हो जाती है, बट इक्वल का केस हम लोग देख रहे हैं अभी। तो इसमें देखिए तीन था तो तीन हमने आ, हर में लिख दिया, हर की जगह तीन लिख दिया और अंश की जगह कितना लिखा, ऊपर के दो हैं, दो साइडेड एरिया है, छायांकित भाग है, तो हमने दो लिख दिया। तो इस तरीके से इसका आंसर क्या होगा, दो बटे तीन होगा। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं। हाँ तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। अच्छा क्वेश्चन है। एक शिक्षक कक्षा से शेडेड एरिया ये जो दिखा रखी है पर वन बाई एट निरूपित करते हैं, करने के लिए कहता है, निम्न में से कौन सा निरूपण गलत है। अब कुछ फिगर बने थे ए बी सी और डी, ये तीन फिगर है। वो कहता है कि पर वन बाई एट निरूपित करने के लिए करता है। इसमें ये बताना है कि हमको कौन सा गलत है। तो वैल्यू कितनी आ रही है, वैल्यू यहां आ रही है वन बाई एट। पहले फिगर को हम देखते हैं। पहला फिगर देखो कितने भागों में डिवाइड है, आठ इक्वल भाग में डिवाइड है और एक साइडेड एरिया है, तो ये तो सही हो गया कि वन बाई एट हो गया, पहला तो सही है, ठीक है। अब जो है दूसरे पार्ट पर आ जाइए। दूसरा पार्ट देखिए, ये फर्स्ट रीजन है, ठीक है, सेम उसी तरीके का ये भी है। इसमें देखिए इन्होंने ऐसे बना रखा इस तरीके से, तो यहां भी बन सकता है ऐसे, ठीक है, क्योंकि इक्वल है ऐसे। तो इसका मतलब अगर चार यहां हो जाएंगे और चार यहां हो जाएंगे तो आठ है, आठ में से एक जो है तुम्हारा शेडेड है तो एक बटे आठ यहां भी हो गया, ठीक। तो ये भी इसका मतलब ठीक निरूपण था। अब इसमें देखिए डी वाले में, डी में देखिए सभी में दो दो हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। तो इस तरीके से देखिए इसमें भी आठ है, आठ में से एक जो है शेडेड है, तो ये जो है वन बाई एट ये भी हो गया, इसका मतलब ये भी सही है। अब देखिए जब तीन सही है तो रॉन्ग आपका ये होगा, ये जो है रॉन्ग है। तो इस, इस प्रश्न का जो आंसर था कि किस कौन सा निरूपण गलत है, तो आंसर एक्चुअली आपका कौन सा होगा, आंसर इसका सी होगा, जो कि निरूपण गलत है। वो देख भी सकते हैं आप लोग, अगर देखिए तो one two three four five six, ये सेवन, सेवन क्या इक्वल है? नहीं। अब अगर इक्वल करना भी चाहें तो इसमें अगर ऐसे करेंगे तो एट और नाइन हो जाएगा, जो कि ठीक नहीं है, तो वो निरूपण गलत है। तो इस तरीके से इसका आंसर कौन सा हुआ, आंसर हुआ सी। चलिए हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इजी है, बस आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को समझना है हल्के से, फिर उसके बाद आप आसानी से इस तरीके क्वेश्चन को कर ले जाएंगे। हाँ, तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है हल्का सा, जस्ट अ मिनट। हाँ, इसमें देखिए एक आयत को क्षैतिज रूप से दो बराबर भागों में बांटा जाता है, ऊपर वाले भाग को पुनः तीन बराबर भागों में, ठीक है, ऊपर वाले भाग को पुनः तीन बराबर भागों में बांटा जाता है, निचले भाग को चार भागों में बांटा जाता है, ठीक है। तो मूल आयत का कितना भाग छायांकित है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये थोड़ा सा डिफरेंट है। अभी तक मैंने जो बताया था, मैंने कहा कि वो इक्वल भागों में डिवाइड हो रहा था, बट ये इक्वल भाग में डिवाइड नहीं है। ये इसमें खुद ही कह रहा है, पहले तो दो पार्ट जो हैं, ये वाला रीजन पूरा और ये वाला रीजन, ये दोनों तो इक्वल हैं, बट जो शेडेड एरिया है, ऊपर की जो शेडेड रीजन है और नीचे का जो शेडेड रीजन है वो अलग-अलग है, क्योंकि ऊपर वाला पार्ट तीन भागों में डिवाइड है और नीचे वाला पार्ट जो है चार भागों में डिवाइड है। तो अब हम लोग देखते हैं कि इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे करेंगे। सबसे पहले देखिए जो मेन फिगर था, मेन फिगर आपका ये था।
ठीक, चलिए ये मेन फिगर आपका होगा, समझ लीजिए फिर इसको। और इसको दो पार्ट में कर दिया गया। क्या किया गया? दो पार्ट में, तो वन बाई टू हो गया और ये क्या होगा, वन बाई टू हो गया। ठीक, अब क्या किया गया, ऊपर का जो पार्ट था उसको तीन भाग में डिवाइड कर दिया। कितने में? तीन भाग में, और इसको और इसको शेडेड कर दिया। तो ये कितना हो गया, तीन में से दो शेडेड हैं, मतलब जो है दो शेडेड हैं तीन में से। ठीक, अब नीचे वाले को देखिए, चार भाग में डिवाइड किया, ये शेडेड और ये शेडेड, चार इक्वल पार्ट में। तो चार में से ये एक्चुअली चार है, ये यहाँ से कर लीजिए, चार ही, चार, चार, चार भाग में डिवाइड किया, इस तरीके समझ लीजिए। तो वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो चार पार्ट में डिवाइड किया नीचे वाले को, और जो है दो साइडेड है, तो मीनिंग देयर बाई कितना हो गया, चार में से दो, दो तो आपका शेडेड है और चार पार्ट में डिवाइड हुआ। तो बस अब आपका आंसर आ गया। आंसर कितना हो गया, ये दो से ये दो कैंसिल आउट, तो ऊपर तो बचा वन बाई थ्री प्लस नीचे दो से दो कैंसिल आउट, दो से दो आपका कैंसिल हो गया, नीचे बचा वन बाई फोर। जस्ट आपको ऐड करना है, तो four plus three divided by चार तिहाई बारह। ठीक, तो इस तरीके से आंसर क्या हो गया, चार तीन सात बटे बारह। तो आपका जो आंसर आएगा वो आंसर कौन सा होगा, आंसर इसमें सी सही होगा। बस इस तरीके के क्वेश्चन में आपको बस ये चीजें समझ लेना है, स्टार्टिंग से रूल लगाना है, फिर उसी भाग में जैसे अलग-अलग भाग थे तो मैंने क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया उस पर्टिकुलर सेक्शन को। बस इसी, इस तरीके से चाहे जितना पार्ट हो आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर ले जाएंगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था ये टॉपिक, आप इस तरीके से क्वेश्चन को आसानी से कर भी कर सकते हैं। अब I hope आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन। अगर आप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ बने रहिए। Thank you.